cake खाना किसे नहीं पसंद होता है, वो भी 15 मिनट में ये cake बन कर के रेडी हो जाए तो फिर क्या ही कहने। तो चलिए बनाते हैं आज हम सूजी से बनने वाला बहुत ही मज़ेदार सा स्पॉन्जी जालीदार सा ये cake. बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मुलायम बन करके ये cake रेडी होगा और घर के कुछ ही सामान से हम इसे बना करके रेडी करेंगे। तो चलिए देर किस बात की, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए एक मिक्सर ग्राइंडर में हम डालेंगे 1 कप बारीक वाली सूजी, अगर मोटी वाली है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ 1 टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे कॉर्नफ्लावर और 2 टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे मैदा। तो इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से पीस लेना है, एकदम इसका फाइन पाउडर हमें तैयार कर लेना है। अगर आप चाहें तो इसे छान भी सकते हैं। तो ये देखिए इसका बढ़िया से पाउडर तैयार हो गया है। तो इसे रखते हैं हम साइड में और दूसरे बाउल में लेंगे। यहाँ पे हमने लिया है 3/4 कप चीनी, तो साबुत चीनी ही लिया है और उसी के साथ ही ले लेंगे 3/4 कप दही। तो दही अगर पतली है तो आप 3/4 कप लें और अगर आपकी दही गाढ़ी है तो आप आधा कप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चीनी और दही को हमें अच्छे से मिला लेना है और इसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे 3 टेबल स्पून के करीब कुकिंग ऑयल। तो यहाँ पे हमें रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल करना है, कोई भी स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाला तेल हमें इसमें नहीं ऐड करना है। आप चाहें तो बटर भी ऐड कर सकते हैं। तो अब इसी के साथ हम यहाँ 1 टीस्पून ऐड कर देंगे वेनिला एसेंस और इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है। चीनी घुलने तक हमें बहुत ही अच्छे तरीके से इसे मिला लेना है। तो कॉर्नफ्लावर डालने से जो हमारा cake का टेक्सचर है वो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया आता है, इसलिए हम यहाँ पे कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इन सब चीज़ों को हमें मिला देना है हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स में। ये देखिए, तो इसे अच्छे से मिला लें और मिलाने के बाद अब हम इसे रेस्ट करने के लिए 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए 15 मिनट हो चुका है, कितना बढ़िया से हमारा जो बैटर है वो फूल चुका है। और इन केस अगर आपको बैटर पतला लगता है तो आप यहाँ पे 1 से 2 बड़ा चम्मच मैदा का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपको बैटर थिक लगता है तो यहाँ से 1 से 2 चम्मच के करीब आप रूम टेम्परेचर का दूध इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर और ले लेंगे 1/4 कप यहाँ पे बेकिंग सोडा और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। और यहाँ पे थोड़ा सा मैंने 1 चुटकी के करीब नमक भी ऐड किया था, ये मिठास को बैलेंस कर देगा। अब ये बैटर हमारा बढ़िया से रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे थोड़ी सी टूटी फ्रूटी ले लेंगे और आधा चम्मच मैदा इसमें मैंने कोट कर दिया है। इस तरीके से करने से जो टूटी फ्रूटी है वो cake के नीचे जा कर के नहीं बैठती है, इवनली सारे cake में स्प्रेड हुई रहती है। जब भी हम सूजी का cake बनाते हैं तो इसे हमें बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर या फिर इनो डालने के बाद 5 मिनट छोड़ देना चाहिए। उससे जो इसकी जालियां पड़ती हैं वो बिल्कुल मैदे वाला टेक्सचर लाती हैं। जैसा मैदा का cake बनाने के बाद जो टेक्सचर आता है ना, वो बिल्कुल वैसा ही आता है।
तो आप इसे 5 मिनट ज़रूर छोड़ें। तो अब देखिए इस तरीके से मैंने इडली स्टैंड ले लिया है, उसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब थोड़ा थोड़ा बैटर हम इसमें स्प्रेड कर देंगे। इसे ऊपर तक बिल्कुल भी ना भरें, थोड़ा थोड़ा भरें, वरना जब cake राइज होगा तो वो ऊपर तक आ जाएगा और cake का जो शेप है वो बिगड़ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लो फ्लेम पे देखिए पहले ही से ही इडली स्टैंड में थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया था और इसे गर्म होने के लिए रख दिया था। तो ये बढ़िया से गर्म हो गया है। अब हम नीचे वाले बैच में इसमें नहीं डालेंगे, बस सेकंड वाला और थर्ड वाले में बनाएंगे। अगर नीचे वाले में हम डालते हैं तो उसका जो नीचे का सरफेस होगा वो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा, इस वजह से हम सेकंड और फर्स्ट वाले में ही बनाएंगे। तो ये देखिए 10 मिनट हो गया है मुझे इसे पकाते हुए। मीडियम लो फ्लेम पे ये बढ़िया से बन करके रेडी हो गया है। मैक्सिमम आपको 15 मिनट लगेगा ये बनाने में। तो ये देखिए थोड़ा सा बैटर बचा था तो मैंने इस तरीके से कप में ट्रांसफ़र कर दिया है और इसे भी मैंने मीडियम फ्लेम पे 10 से 15 मिनट के लिए पका लिया है। तो ये देखिए ये हमारा बन के रेडी हो गया है, ये ठंडा हो गया है बढ़िया से और अब हम इसे निकाल लेंगे। तो थोड़ा सा चम्मच में ऑयल लगाइए और इस तरीके से निकाल लीजिए। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही मज़ेदार सा ये cake हमारा बन करके रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं इसे मैंने थोड़ा सा ऊपर तक भर दिया था, इस वजह से इसका थोड़ा सा शेप आगे पीछे हो गया है, पर कोई बात नहीं, cake ही है। तो मैं आपको दोनों दिखा रही हूँ। देखिए जो ऊपर वाला है उसका थोड़ा सा कलर पीछे का कम डार्क हुआ है और जो मिडिल वाला लेयर है उसका थोड़ा सा ज़्यादा हुआ है। तो आप इस हिसाब से अपना बना सकते हैं, जैसा आपका cake का मोल्ड होगा या फिर जैसा आपका इडली स्टैंड होगा उस हिसाब से आप बना सकते हैं। तो ये देखिए ये कप वाला भी बढ़िया बन कर के रेडी हो गया है। ये देखिए मैं इसे गरम-गरम ही निकाल रही हूँ, बढ़िया से निकल भी गया है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। रेसिपी अगर अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब किए बगैर बिल्कुल ना जाएं। Thank you.